तो गाइज जैसा कि आपको पता है कि अब टाटा जेईटी का एग्जामिनेशन काफ़ी करीब है। आपका एग्जामिनेशन 19 फरवरी से होने वाला है। अब आपको बचे हुए 10 डेज में क्या स्ट्रेटजी रखना है कि आपका एग्जामिनेशन क्रैक हो जाए। तो देखिए, सबसे पहले आप बचे हुए 10 दिन को टाइम अलॉट में बांट दीजिए। मतलब कम से कम आपको 6 से 8 घंटा लगातार प्रिपरेशन करना ही पड़ेगा। और उनमें से आप यदि 8 घंटा प्रिपरेशन करते हैं तो उनमें से आप 6 घंटा technical में रख दीजिए। आपका जो भी डोमेन है और इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है उसके हिसाब से और पढ़िए, और बचे हुए 2 घंटा में आप आईओटी को पढ़िए। आपको आईओटी के लिए ज़्यादा टेंशन नहीं लेना, क्योंकि आईओटी जो है सबके लिए नया है। आईओटी इससे पहले कोई नहीं पढ़ा था। सेमेस्टर में यदि पढ़े भी होंगे थोड़े बहुत उनके बारे में नॉलेज होगा या भूल भी गए होंगे, तो ये आईओटी सबके लिए नया है। आपको इसके लिए बिल्कुल ही टेंशन नहीं लेना। आपको 80 क्वेश्चन डोमेन से आएगा तो अपने डोमेन पर फोकस कीजिए। यदि आप मान लीजिए 80 में कम से कम यदि आप 60 क्वेश्चन को सही सही अटेम्प्ट कर लेते हैं और आईओटी के 20 में से यदि आपका 10 भी सही हो गया तो मानिए 70 क्वेश्चन भाई वन ऑफ द बेस्ट है। आपको लगता है कि बहुत कम है, लेकिन ये सिलेक्शन के लिए काफ़ी है। तो आपको सबसे पहले टाइम अलॉट करना होगा, उसके बाद आपको सी पी आर कॉन्सेप्ट पर ध्यान देना होगा। सबसे पहले आप जो कॉन्सेप्ट्स पढ़िए, उसके बाद उसका प्रैक्टिस कीजिए, उसके बाद बाद में बचे हुए टाइम में आप रिवीजन कीजिए। आपको रिवीजन कम से कम डेली 2 घंटा करना है, ये नहीं कि आज पढ़े फिर भूलिए, आज पढ़े छोड़ दिए। आपको रिवीजन डेली अलॉट पर करना है। उसके बाद आपको निगेटिव कुछ थॉट से दूर रहना है, मतलब जो व्यक्ति आपको डीमोटिवेट कर रहा है उससे आप दूर रहिए। आपको जहाँ से पॉजिटिव एनर्जी मिला उसी माहौल में ढलिए। आपको हो सकता है संगीत सुन के आप सॉन्ग सुन लीजिए, कुछ देर 10 मिनट का टायर ब्रेक लीजिए, उसमें आप सॉन्ग सुन लीजिए। आपको किसी तरह का व्हाट्सएप, रील्स, स्नैपचैट, किसी भी तरह का सोशल मीडिया का यूज़ नहीं करना है। ओनली सिलेक्शन चाहिए तो आपको भाई पढ़ना पड़ेगा, 8 से 10 घंटा पढ़ना ही पड़ेगा, और वो भी पॉजिटिव एनर्जी के साथ। आपको अपने आप में आत्मसंयम और विश्वास होना चाहिए कि वी कैन डू इट, हम इसको क्रैक कर सकते हैं और करके ही रहेंगे। क्योंकि ये जो एग्जामिनेशन है फुल्ली डिप्लोमा बेसिस है, तो आप देख सकते हैं बेसिक से क्वेश्चन आएगा, सिंपल सिंपल जो क्वेश्चन होता है वही क्वेश्चन आने वाला है। आपने जो सेमेस्टर में पढ़ा उससे बाहर कुछ नहीं आया होगा। आपने जितने भी कॉन्सेप्ट्स को पढ़े हैं, प्रैक्टिस किए हैं, वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस लगाए हैं, उसका आप बचे हुए 10 दिनों में एनालिसिस कीजिए और रिवीजन कीजिए। यदि आपको क्वेश्चन का सपोर्ट नहीं मिलता है तो आप एसएससी जेई सबसे बेहतर है कि किसी भी एग्जाम का जब सिलेबस ना पता हो तो एसएससी जेई को आप सिलेबस मान के उसी के हिसाब से अपना प्रिपरेशन करिए। आशा करता हूं कि आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए और इसी प्रकार का वीडियो चाहते हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाएं। और यहाँ पर मैं मैकेनिकल के लिए कुछ क्वेश्चन का भी प्रैक्टिस करवाने वाला हूँ।